नमस्कार, apkaakhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। प्रधानमंत्री narendra modi और उनकी सरकार के सामने एक बड़ा संकट था, एक ऐसा मुद्दा था जिस पर विपक्ष उनको कई साल से घेर रहा था, और वो मुद्दा था ओपीएस का, यानी old pension scheme. Pension scheme को लेकर केंद्रीय कर्मचारियों और राज्य के कर्मचारियों और उसके बाद अब सुरक्षा बलों में एक असंतोष धीरे-धीरे पनप रहा था कि जो नई पेंशन स्कीम आई है, जो सरकार ने, वैसे हालांकि इसकी शुरुआत जो है कायदे से कांग्रेस पार्टी ने ही की थी, कांग्रेस पार्टी ही इसकी समर्थक थी। पीएफआरडीए बिल 23 अगस्त 2003 में ज़रूर आया था, लेकिन उसके बाद कांग्रेस की सरकार आ गई थी। तो कांग्रेस ने इस स्कीम को आगे बढ़ाया, लागू किया, और कांग्रेस ही इसके विरोध में खड़ी हो गई। तो क्यों खड़ी हो गई? क्योंकि उसको लगा कि ये इमोटिव मुद्दा है, सरकारी कर्मचारी इस पर जो है आंदोलित हैं, असंतुष्ट हैं, इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। विधानसभा चुनाव में इसका ऐलान करना, आश्वासन देना शुरू किया। 2018 में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में वादा किया कि हमारी सरकार बनी तो हम old pension scheme लागू कर देंगे। फिर उसके बाद कर्नाटक में यही किया, उससे पहले हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में चूँकि सरकारी कर्मचारियों की संख्या बहुत बड़ी है जो वोटर हैं, इसलिए ऐसा माना जाता है, कांग्रेस का दावा भी है कि old pension scheme के दाव ने ही कांग्रेस की वहाँ सरकार बनवा दी। तो इस मुद्दे के पोटेंशियल को समझिए। और कांग्रेस पार्टी और उसके साथी दलों की योजना थी कि इसको राष्ट्रीय स्तर पर इस मुद्दे को उठाया जाए। akhileshyadav भी उठा चुके हैं, tejashwiyadav उठा चुके हैं, दूसरे राज्यों के जो जहां गैर भाजपा शासित राज्य हैं वहां के मुख्यमंत्री उठा चुके हैं, लेकिन किसी ने, कांग्रेस ने चुनाव में वादा करने के बावजूद अपने राज्यों में, यानी जहां उसकी सरकारें थी, वहां old pension scheme लागू नहीं की, या कहें लागू कर नहीं पाई, क्योंकि वो संभव नहीं था। लेकिन चुनाव जीतना था तो कुछ भी वादा कर दो, तो इसलिए वादा कर दिया और जनता ने सत्ता में बिठा दिया। तो उसके बाद हाथ पांव फूल गए, कुछ कर नहीं पाए। लेकिन केंद्र सरकार के खिलाफ ये अभियान कांग्रेस पार्टी ने जारी रखा और लगातार हमला करते रहे कि old pension scheme की ओर लौटना चाहिए। केंद्र सरकार ने बड़ा स्पष्ट कर दिया था कि old pension scheme फिर से लागू नहीं होगी। अभी हाल ही में आपने देखा होगा सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट आया है जिसमें उन्होंने कहा सुरक्षा बलों के लिए कहा, जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं उनके लिए कि उनको भी जो है nps में जाना पड़ेगा, old pension scheme उनके लिए नहीं होगी।
तो सरकार के लिए थोड़ी मुश्किलें बढ़ती जा रही थीं और विपक्ष जिस तरह से हमलावर था, सच्चाई को जानते हुए भी कि old pension scheme को लागू करने का मतलब है कि वित्तीय जो अनुशासन बनाकर रखा है दस साल से सरकार ने, उसको तार तार कर देना, सरकार का खर्च बेतहाशा बढ़ा देना, सरकार घाटे में चली जाए, सरकार के पास विकास कार्यों के लिए पैसा न बचे, तो अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुंचाना ज़्यादा बड़ा उद्देश्य विपक्ष का था, कर्मचारियों को सुविधा मुहैया कराना कम। लेकिन कर्मचारियों को सुविधा मुहैया कराने, सामाजिक सुरक्षा देने के नाम पर यह खेल खेला जा रहा था और इस खेल को पहले ही बीजेपी समझ गई थी। लेकिन इसके बारे में कोई फैसला, कोई निर्णय जो है वो आनन फानन में नहीं हो सकता था। लगभग डेढ़ साल पहले रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में कमेटी बनाई गई, जिसको पुनर्विचार करना था न्यू पेंशन स्कीम पर कि इसमें क्या सुधार किया जाए। और मैंडेट में बड़ा स्पष्ट था कि old pension scheme पर नहीं जाना है, इसमें क्या सुधार किया जा सकता है जिससे कर्मचारियों की जो शिकायतें हैं वो दूर हो जाए। और इस कमेटी की रिपोर्ट अभी आई और सरकार ने घोषणा कर दी कि वो लागू करने जा रही है। इसको नाम दिया गया यूनिफाइड पेंशन स्कीम। अब थोड़ी तुलना की बात हो जाए कि क्या फ़र्क हुआ है, तो न्यू पेंशन स्कीम की तो बात नहीं करते हैं, अब old pension scheme से ये यूनिफाइड पेंशन स्कीम की तुलना करें तो old pension scheme से और इसमें फ़र्क ये हुआ है एक बात का कि जो old pension scheme में एम्प्लॉय का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं था, न्यू पेंशन स्कीम में भी था और इस यूनिफाइड पेंशन स्कीम में भी है। न्यू पेंशन स्कीम में 10 परसेंट कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉयज़ का था, 14 परसेंट सरकार का था। लेकिन सबसे ज़्यादा जो डर था, आशंका थी कर्मचारियों को, हालांकि जो न्यू पेंशन स्कीम के तहत 12 परसेंट का रिटर्न मिल रहा है इन्वेस्टमेंट पर, उनको डर था कि अगर किसी दिन शेयर मार्केट बैठ गया तो फिर हमारे पैसे का क्या होगा। तो ये आरोप लगाया गया कि सरकार कर्मचारियों के पैसे से, उनकी गाढ़ी कमाई के पैसे से जुआ खेल रही है। ये कंसर्न जो है किसी कर्मचारी का होना, चिंता होना बड़ा वाजिब था। दूसरा, फैमिली पेंशन बंद हो गई थी न्यू पेंशन स्कीम में। अब क्या किया है सरकार ने? सरकार ने जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन है उसको ख़त्म नहीं किया है, यानी फिस्कल प्रूडेंस को बनाए रखा है कि सरकार पर इसका बोझ ज़्यादा ना आए। पहले अनुमान लगाया जा रहा था कि बदलाव जो होगा, जो संभावित बदलाव था, उससे सरकार पर सालाना करीब पच्चीस हज़ार करोड़ का बोझ आएगा, लेकिन अब नए अनुमान के अनुसार सात हज़ार करोड़ से ज़्यादा नहीं होगा।
और परिवर्तन पर ध्यान दीजिए, तब आपको इसका असली महत्व और इसकी इंपॉर्टेंस समझ में आएगी। एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन तो 10 परसेंट बना रहेगा, लेकिन जो सरकार का कंट्रीब्यूशन था 14 परसेंट, उसको बढ़ाकर सरकार ने साढ़े अट्ठारह परसेंट कर दिया। साढ़े अट्ठारह परसेंट कर दिया और इसके अलावा ये कर दिया कि आपकी आखिरी 12 महीनों की जो सैलरी होगी उसका 50 परसेंट आपको पेंशन के रूप में मिलेगा। पहले एश्योर्ड पेंशन नहीं थी, ये था कि आपका पेंशन फंड में जो पैसा है 50 परसेंट स्टॉक मार्केट में और 50 परसेंट सरकारी बॉन्ड और इस तरह की योजनाओं में जो है निवेश किया जाएगा, उसका जो रिटर्न आएगा उसके हिसाब से आपको मिलेगा। वो ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, मार्केट फ्लक्चुएशन के हिसाब से वो बदलता रहता, वो बदलता रहता था। और ये याद रखिए कि ये न्यू पेंशन स्कीम 2004 से लागू है। तो 2004 से लागू थी, इसके बाद से तमाम सरकारी कर्मचारी आए हैं, सिविल सर्विसेज में लोग आए हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेज में लोग आए हैं। तो फैमिली पेंशन न मिलना ये एक बड़ा ग्रीवांस था। दूसरा, सरकार ने जो यूनिफाइड पेंशन स्कीम बनाई है उसमें डीए को भी जोड़ दिया है, यानी महंगाई को भी न्यूट्रलाइज करने का, जैसे हर छः महीने पर रिव्यू होगा और महंगाई भत्ता जैसे बढ़ता है उस तरह से उतना पैसा जो है आपकी सैलरी में वो जुड़ जाएगा। old pension scheme में था कि आपके कार्यकाल के आखिरी महीने की जो तनख्वाह है उसका 50 परसेंट आपको पेंशन के रूप में मिलेगा। अब ये कर दिया है कि आपके कार्यकाल का जो आखिरी साल है 12 महीने, उसका जो एवरेज आएगा सैलरी का उसका 50 परसेंट मिलेगा। दूसरा परिवर्तन किया है जो सरकारी कर्मचारियों के लिए ज़्यादा खुशी की बात होगी, डीए तो जोड़ा ही, nps में जो है डीए नहीं जुड़ता था, डीए का कोई प्रावधान नहीं था। old pension scheme में जो फैमिली पेंशन थी, यानी सरकारी कर्मचारी जिसको पेंशन मिल रही है, अगर उसका निधन हो जाए तो उसको जो पेंशन मिलती थी उसका आधा हिस्सा परिवार को मिलेगा, यानी 50 परसेंट। यूनिफाइड पेंशन स्कीम में सरकार ने इसको बढ़ाकर 60 परसेंट कर दिया है कि old pension scheme से ज़्यादा बड़ा फायदा जो है फैमिली पेंशन में कर्मचारी के परिवार को मिलेगा। इससे कर्मचारी संघ बहुत संतुष्ट है। वो कह रहे हैं कि हमारी सारी मांगें पूरी हो गई और वो कह रहे हैं कि ये पहली बार हुआ, प्रधानमंत्री विदेश में थे तब कर्मचारी संघ से उन्होंने संपर्क किया, उनसे फ़ोन पर बात की, मीटिंग फिक्स हो गई, मीटिंग हुई, बातचीत हुई, समझौता हो गया। तो कर्मचारियों का कहना है कि अब हमारी सारी मांगें मान ली हैं सरकार ने।
और हम इससे बहुत खुश हैं। और साथ-साथ कर्मचारी संघ के जो अध्यक्ष हैं उन्होंने कहा कि कांग्रेस को इस पर राजनीति बंद कर देना चाहिए। अब आप समझिए कि ये कितना बड़ा धक्का है कांग्रेस पार्टी और उसके साथी दलों के लिए। अब राजनीति नहीं होनी चाहिए, लेकिन अब राजनीति की बात कर रहा हूं मैं। इस मुद्दे पर राजनीति करने की और सरकार को कटघरे में खड़ा करने की लंबे समय से कोशिश कांग्रेस पार्टी उसके साथी दल कर रहे थे। एक फैसले ने, और बहुत से लोग कहेंगे कांग्रेस पार्टी ने कहा कि यू टर्न सरकार है, उनके पास इसका विरोध करने का कोई आधार नहीं बचा है। उनको समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे इसकी आलोचना करें, तो कह रहे हैं कि ये यू टर्न सरकार है। दूसरा, मल्लिकार्जुन kharge ने कहा कि हमारे दबाव में ऐसा फैसला कर दिया। तो अरे भाई, आपने तो किसी के दबाव में अपने राज्यों में जो है old pension scheme लागू नहीं की, मतदाता से वादा किया फिर भी नहीं की, अपने चुनाव घोषणा पत्र में घोषणा की तब भी लागू नहीं किया, तो आपने क्यों लागू नहीं किया? अब ये लागू हो गया है तो उनके पास इस मुद्दे को लेकर कुछ बोलने को बचा नहीं है। तो एक बहुत बड़ा मुद्दा जो विपक्ष के हाथ में था सरकार के विरोध में, मोदी उसको छीन ले गए और इस तरह से किया। और कुछ लोग ये कह सकते हैं, कांग्रेस पार्टी और उसके साथी दल भी कहेंगे, तमाम कुछ जो है राजनीतिक विश्लेषक जो तथाकथित हैं वो भी कहेंगे कि ये 240 सीटों का असर है कि बीजेपी की 240 सीटें आ गई 2024 के लोकसभा चुनाव में, इसलिए ये फैसला लिया। अब कहने को तो आप कुछ भी कह सकते हैं, कुतर्क का कोई जवाब नहीं होता। इस पेंशन स्कीम के रिव्यू के लिए डेढ़ साल पहले कमेटी बनी, लोकसभा चुनाव से पहले कमेटी बन गई थी और कमेटी काम लगातार कर रही थी। अब उसकी सिफारिश आई है। सरकार को अगर चुनावी दृष्टि से इसका लाभ उठाना होता तो मेरा मानना है कि उसको लोकसभा चुनाव की घोषणा से पहले ये रिपोर्ट लेकर आनी चाहिए थी, लेकिन सरकार राजनीतिक दृष्टि से इस मुद्दे पर नहीं सोच रही थी। इसका प्रमाण यही है कि चुनाव के नतीजे आने के बाद और कमेटी का जो कार्यकाल था पूरा होने और उसको व्यवस्थित रूप से काम करने का पूरा अवसर दिया गया। और ख़ास बात ये ध्यान में रखी गई कि कर्मचारियों की जो शिकायतें हैं उनको दूर किया जाए, कैसे स्कीम बनाई जाए कि किसी को शिकायत ना हो, सबके लिए विन विन सिचुएशन हो। इस बात का पूरा ध्यान रखा गया, इसलिए जो है कर्मचारी पूरी तरह से संतुष्ट है। अब जो लोग आंदोलन करना चाहते थे, कर्मचारी संघ जो भाजपा विरोधी है, सरकार विरोधी हैं, उनके पास मुद्दा नहीं बचा है क्योंकि कर्मचारी साथ नहीं देने वाले हैं। ये ऐसा मुद्दा है, देखिए अपने देश में एक समस्या है। समस्या ये है कि बड़ी संख्या में जो पॉपुलेशन, मतलब जो बहुत धनी है, अमीर हैं, उनकी बात छोड़ दीजिए, उनको ज़रूरत भी नहीं है, बाकी लोगों के लिए कोई सोशल सिक्योरिटी स्कीम नहीं है। सरकारी कर्मचारियों के लिए पेंशन ही एक सोशल सिक्योरिटी स्कीम थी।
जो नई पेंशन स्कीम आई उससे आशंका लोगों के मन में बढ़ गई। हालांकि मार्केट का रिटर्न अभी जो आ रहा है वो उनको जितना पेंशन स्कीम में मिलता old pension scheme में उससे ज़्यादा रिटर्न आ रहा है, लेकिन ये रिटर्न किसी दिन कम भी हो सकता है। यही आशंका थी जिसकी वजह से कर्मचारी इस योजना को स्वीकार करने को तैयार नहीं थे। तो इसलिए ये जो आई है यूनिफाइड पेंशन स्कीम, ये सबके लिए, सबके हित के लिए आई है। इसमें सरकार ने अपनी मंशा बता दी है कि वो सोशल सिक्योरिटी को लेकर कितना गंभीर है, वो कर्मचारियों की मांगों को लेकर कितना गंभीर है। अब पहला राज्य बना है महाराष्ट्र जिसने घोषणा कर दी है कि वो यूनिफाइड पेंशन स्कीम यानी यूपीएस लागू करेगी। अब आप देखिए आने वाले दिनों में बाकी राज्य सरकारें भी घोषणा करेंगी और कांग्रेस शासित और गैर भाजपा पार्टियों द्वारा शासित राज्यों में भी इसकी घोषणा करनी ही होगी। कर्मचारियों का दबाव इतना होगा कि उससे इनकार नहीं कर पाएंगे। जब nps बनी थी तो केवल दो राज्यों ने उसमें शामिल होने से मना कर दिया था। एक राज्य था पश्चिम बंगाल और दूसरा त्रिपुरा। पश्चिम बंगाल में mamtabanerjee की सरकार थी और त्रिपुरा में सीपीएम की सरकार थी। सीपीएम की सरकार गई, बीजेपी की सरकार वहां आई, उसने न्यू पेंशन स्कीम लागू कर दी वहां। लेकिन पश्चिम बंगाल ने आज तक नहीं की है। अब यूपीएस लागू न करने का उसके पास कोई बहाना नहीं रह गया। तो देश में एक पेंशन स्कीम यूपीएस यानी यूनिफाइड पेंशन स्कीम पूरे देश के स्तर पर लागू होगी और इसका श्रेय सत्तारूढ़ दल को, भारतीय जनता पार्टी को और प्रधानमंत्री narendra modi को मिलेगा। तो जो प्रधानमंत्री ने एक बात कही थी लोकसभा चुनाव के दौरान कि इन लोगों को इन्हीं की भाषा में जवाब देना है, तो ये इस तरह का जवाब है और इसी तरह से जवाब मिलना चाहिए, सकारात्मक जवाब। आप केवल आलोचना, निंदा करेंगे तो उसका असर ज़्यादा पड़ेगा नहीं। ऐसी योजनाएं, ऐसे फैसले हों जो जनहित में हों, उनका असर ज़्यादा होगा। ये एक बड़ा मुद्दा जो विपक्ष के हाथ में था हथियार की तरह सत्तारूढ़ दल के खिलाफ, वो खत्म हो गया है। ये होता है नैरेटिव बनाना और नैरेटिव छीनना। ये दिखाया है लोकसभा चुनाव के बाद शायद पहली बार मोदी सरकार ने दोनों बातों में नैरेटिव बनाने का सिलसिला तो शुरू हो गया है। वक्फ एक्ट पर जो संशोधन के लिए बिल आया वो हालांकि जेपीसी में चला गया है, लेकिन विंटर सेशन में उसके पास होने की ज़्यादा उम्मीद है। तो ये जो इनिशिएटिव है, इस तरह के नैरेटिव जो बनाने की कोशिश कर रही है सरकार, ये पॉजिटिव है।
अब विपक्ष के पास एक ही मुद्दा है, झूठ बोलो, ज़ोर ज़ोर से बोलो, रोज़ बोलो और उस झूठ को सच के रूप में पेश करने की कोशिश करो। तो ऐसे झूठ को, ऐसे गलत दावों को इसी तरह से मात दी जा सकती है। ये केंद्र सरकार ने बता दिया है कि अब वो जो है इस तरह से जवाब देने के लिए तैयार है। ये मैं मानता हूँ कि मोदी के तीसरे कार्यकाल की बहुत बड़ी उपलब्धि है। इस उपलब्धि का असर देशव्यापी होने वाला है और इससे कर्मचारियों में, चाहे वो केंद्र के हों और जैसे जैसे राज्यों में लागू होगा राज्य के कर्मचारी होंगे, उनमें एक संतुष्टि का भाव आएगा। कर्मचारी अक्सर सरकार से नाराज़ रहते हैं, उनकी शिकायतें रहती हैं, कुछ जेन्युइन रहती हैं, कुछ जो है मनगढ़ंत रहती हैं। लेकिन इस घोषणा से, सरकार की इस योजना से उनकी कम से कम पेंशन या सामाजिक सुरक्षा से संबंधित जितनी शिकायतें थीं वो दूर हो गई हैं। तो विपक्ष के लिए बड़ी मुश्किल ये हो गई है कि अब सरकार के विरोध में सरकारी कर्मचारियों को लामबंद करना, उनको इकट्ठा करना लगभग असंभव हो जाएगा। उनको किसी नए झूठ की तलाश करनी पड़ेगी। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।